हेलो स्टुडेंट्स क्लास वब चीवर सिमाब को स्वागत है और हम स्वागत है और हम स्वागत है क्लास 10 की एक साइज 4.2 और आज इसका कोशन नंबर 5 जो इसको स्वागत करेंगे तो देखें यहां पर कोशन की स्टेटमेंट बोलता है तो एल्टिटूड ओफ है राइट होता है इसको कहते है एल्टिटूड तो यहां पर बोलता है कि एल्टिटूड जो इस ट्राइंगल रखा वह साथ सेंटीमेटर कम है बेस से तो अगर हमने बेस को एकस माल लिया तो यह हो जाएगा साथ सेंटीमेटर कम एकस माइनस से साथ सेंटीमेटर कम है सेवन माइनस ए बात करता है तो इसकी अनदर टू साइट निकाल लिए तो हमने बेस माल लिए एक्स हाइपोटेनिस इन्हें प्रपेंडिकुलर हमारे पास होगे एक्स माइन सही होगे थार्टीन तो देखिए इसमें कन्फूजन दूसरी यह रहती है कि भी इसमें निकालेंगे कैसे साइट तो इसमें देखिए क्या लगता है तो पाइथागर लगेगा तो हम कर देंगे इसमें हाइपोटेनिस का स्क्वेर जो है मैं यह नहीं लिख रहा हूं कि लैट बेस इसकोल टू एक्स सेंटिमेटर आप लिख लेना उतना हो जाएगा उसमें और इसके बाद हाइट जो एक् 13 का स्क्वेर कितना होगा 169 इस उकल टू एक स्क्वेर यह हो जाएगा A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर माइनस 2AB क्योंकि A प्लस B फोल स्क्वेर का फोर्मल लगेगा A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर माइनस 2 मल्टिप्लाई बए A मल्टिप्लाई बए B 169 इस उकल टू X स्क्वेर प्लस X स्क्वेर यहां पर हो जाएगा 49 और ही हो जाएगा माइनस 14X और X स्क्वेर प्लस X स्क्वेर होगा 2X स्क्वेर तो 169 इस उकल टू 2X स्क्वेर माइनस 14X प्लस 49 अब X स्क्वेर वाला जो वो प्लस में रहना चाहिए तो इसलिए 169 को हम इस साइड ले जाएगे तो यह बन जाएगा 2x square minus 14x plus 49 minus 169 is equal to 0 तो देखिए अब यहाँ पर यह रहेगा 2x square minus 14x 169 में से 49 गया तो बचेगा 120 तो minus 120 क्योंकि बड़े का sign आएगा is equal to 0 अब 2 common ले लिया तो कितना बचेगा x square minus 7x minus 60 is equal to 0 अब फिर से वही इस constant के साथ x square को coefficient को multiply करा तो x square को coefficient यहाँ पर 1 ही है तो 60 यह आएगा तो 60 का LCM लिया तो 30 और 15 35 और 5 बंजा 5 तो अब x square minus देखिए बोलता माइनस करके minus 7 answer आना चाहिए इनको ठीक है तो 3 टूजा 6 और 6 टूजा 12 तो 12 में से 5 गया तो बसता है हमार पास 7 तो इसलिए minus का 7 आना चाहिए इसलिए 12 जो माइनस करेगा तो minus 12 x x यहीं का गया और यह 5 प्लस में रहेगा प्लस 5 x minus 60 is equal to 0 अब इन दोनों में से common ले लिया तो यह आगा x common आएगा तो x minus 12 हो गया और यहाँ पे common आएगा प्लस 5 तो बचेगा x minus 12 is equal to 0 अब x minus 12 देखें दोनों से common ले तो बचेगा x minus 12 और यहाँ पे होगा x plus 5 is equal to 0 x minus 12 को 0 के बराबर कर दिया और यहाँ पे x plus 5 को भी 0 के बराबर कर दिया इस side जाएगा तो x हो जाएगा plus 12 और यह हो जाएगा minus 5 के तो plus की side लेनी है क्योंकि देखिए plus के side जो इसके dimensions जो होती है वो plus में होती है तो x हमारे पास यह 12 cm में से सेंटीमिटर आ गया और यह जो क्या बोलते हैं हाइपोटिनिस नहीं altitude जो होगा वो हो जाएगा 12 minus से साथ तो 12 में से साथ गया तो बच्चे का 5 प्लस का 5 तो इसलिए यह हाइट आ गया हमारे पास 5 cm यह 12 cm और यह 13 cm आ गया तो इसके सारे साइड निकल गए हैं तो मुझे रगता आपको समझा आ गया होगा अगर आपका आपकी कोई doubt रहेगा तो comment box में लिदीजेगा या एक अगया है कि कर data सथो इसलिए